मेरा नाम महेंद्र अरोड़ा है और प्रोपराइटर हूँ भारत स्टोर का, जो प्लॉट नंबर तीन सौ बहत्तर, सेक्टर सैंतीस, फेज सिक्स में स्थित है, Gurugram में। ये सोयाबीन चाप सोयाबीन के आटे से तैयार होता है और सोयाबीन का आटा होता है जिसमें ऑयल मिक्स होता है। पूरा सोयाबीन को अति आधुनिक मशीनों द्वारा पीसा जाता है और उसके बाद हम सोयाबीन के आटे को लेके एक अति आधुनिक मशीनों में इसको तैयार करते हैं। डो मिक्सर होता है एक स्पाइरल वाला, ताकि जल्दी तैयार हो जाए। सबसे पहले इसको डो मिक्सर में डालते हैं, जिससे इसका डो तैयार हो जाता है पंद्रह बीस मिनट में। एक बार में लगभग चालीस एक किलो आटा डलता है इसमें। उसके बाद इसको लकड़ी की स्टिक स्टिक पे ना लपेटा जाता है, परफेक्ट जो स्टाफ है उसके द्वारा लपेटा जाता है और मैनुअल होता है वो। उसके बाद इसको बैक्टीरिया फ्री करने के लिए उबाला जाता है नब्बे डिग्री पे, ताकि इसके अंदर जो अपने किसी तरह का कोई भी अगर हानिकारक तत्व हो तो ख़त्म हो जाए। उसके बाद इसको उबालने के बाद और उसके बाद इसको पंद्रह बीस मिनट के लिए सुखाया जाता है, ताकि हमारे जो आगे इसकी प्रक्रिया है ब्लास्ट में जाने की या कोल्ड स्टोर में जाने की, उस पर लोड कम पड़े। सुखाने के बाद इसको आधा आधा किलो की पैकिंग में, एक एक किलो की पैकिंग में या पाँच किलो पैकिंग में, जैसे रिक्वायरमेंट होती है मार्केट की, इसको पैक किया जाता है। नॉर्मली एक आधा किलो में नौ से दस टिक होती हैं, पचास ग्राम का एक पीस होता है लगभग। ये कंप्लीट होने के बाद ब्लास्ट में भेजते हैं इसको, इसकी शेल्फ लाइफ बड़ी बढ़ाने के लिए, ताकि इसकी शेल्फ लाइफ लगातार नौ महीने तक ख़राब ना हो। ये बिल्कुल वैसे का वैसे रहेगा, माइनस अठारह डिग्री में रखना पड़ेगा इसको। एक बार तो पहले ये ब्लास्ट में जाता है जिसमें टेम्परेचर होता है लगभग माइनस बत्तीस डिग्री। उसके बाद इसको नॉर्मल कोल्ड स्टोर में शिफ्ट कर दिया जाता है। उसके बाद ये जब दुकानों पर जाता है तो इंसुलेटेड बॉक्स में पूरे गुड़गांव एन की दुकानों पे भेजा जाता है। दुकानों में ये फ्रीजर में ही रखा जाता है, जो इनके आइसक्रीम वाले फ्रीजर होते हैं ना, डीप फ्रीजर, उसमें रखा जाता है। इसमें लगभग हमारी डेली की क्षमता है हज़ार बारह सौ किलो रोज़ बनाते हैं हम चाप, और इसमें बारह से तेरह लोगों लगे हुए हैं। लगभग डेली चार सौ किलो के करीब आटा लगता है, दस घान बनाते हैं हम। बाकी मैं लोगों से अनुरोध करूंगा कि सोया चाप बनाओ, जीव जंतुओं को बचाओ। जो लोग नॉन वेजिटेरियन है, नॉन वेज खा रहे हैं, उनके लिए सबसे बड़ा विकल्प है साफ सुथरी हमारी बनी हुई सोया चाप, बादशाह सोया चाप, वेजिटेरियन सो, सोया चाप। आहार शुद्ध हो, सर्वत्र शुद्ध हो। का आहार शुद्ध होगा तो आपके अंदर विचार भी शुद्ध आएंगे। खाओगे अन्न वैसा रहेगा मन।